हाई फ्रेंड्स यूट्यूब में आपका स्वागत है और हिल्दी लैप की तरफ से आप सभी को बहुत बहुत नमश्कार तो अभी चल रहा है कार्दिक का पावन महीना जो की बहुत ही शुप माने जाता है इस महीने में बहुत ही ज़्यादा पूजापाट और बहुत सारे तौहार पड़ते हैं तो करवा चौट से शुरूर हो के दिवाली तक के तौहार बहुत ही शुप माने जाते हैं तो अभी इस वक्त आने वाली है अश्टमी जो की दिन रविबार 5 नवंबर को अश्टमी के दिन मनाई जाएगी इस दिन महिलाएं माताइं अपने संतानों क की लádि आई यू की ये व्रत करती हैं जिस तरह करवा चौक का चौक करत की आईयू की कामना करने के लिए इसी तरह ये फी न्रजल्ड्स किया जाता है अपने संतानों की लंपी आयू की ओक्र 좀 मरी की काना को यह ठाश तो क्या है शूब महुरत और इसमें कौन को से उपए हैं जो आपको करने चाहिए वह मैं सब आपको पताने जा रही हूं अगर आप मेरी वीडियो में पहली बार आए हैं तो प्लीज मेरी वीडियो लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूल है तो शुरू करते हैं अधी ऐस्टमी का पूजा का शूब महुरत क्या है आउद स्थमिका पूजा का शूब महुरत साम 5 बाच कर 33 मिनट से लेकर शाम 6 बावन मिनट तक रहेगा और तार्य देखने का समें 5 बाच कर पचास मिट तक पाच वज़े से लेके पांट परसका टावन मिट तक रहेगा तो यह आई एस्टमी के दिन जो कुछ पाए हैं जो माताय भेनों को करने चाहिए और क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए यह सब मैं आपको बता रहे हूं आई एस्टमी के दिन जो माताय भरत रहेंगी उनको तामसी भोजन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए बलकि जो ब्रत रहरी वो ही नहीं बलकि पूरे परवार के सब जो हैं उनको भी तामसी भोजन प्यास लेसन वगरा नहीं घाना चाहिए साथ ही घर में उस दिन लड़ाई चगड़ा ना करें महीला को मिट्टी से जुड़ा कोई भी प्लक नहीं करना चाहिए जैसे और उन्हें खुर्पी वगरा भी नहीं चलाने चाहिए अहुयस्टमी के दिन जो मातें मेंने पूजा करेंगी उन्हें काले नीले वस्तर पहन के पूजा गलती से भी नहीं करने चाहिए उन्हें लाल लीले लाल पीले हरे गुलाबी इस तरह के वस्तर पहन के पूजा कर सकती हैं जो की एक रंग बहुत ही शुप माने जाते हैं माता हैं तारों की चाहों में अरक देके अपना जो निर्जला व्रत हैं उसको खोलती हैं और भोजा घ्राण करती हैं इस दिन कुछ उपाएं हैं जिसके करने से आपके संतान की जीवन में सुक्समृता बढ़ेगी और कभी भी धनकी सब कमी नहीं होगी तो यह उपाएं हैं नमबर एक पर यह है कि दिन पीपल के पेड़ के नीचे सरसो के तेल का दीप चलाने से आपकी संतान की मैं जी संतान की जीवन में सुक्समृत्दी भनी रहेगी कभी धनकी कमी नहीं होगी नमबर दो गाय को हरा चारक लाएं ऐसा करने से जो माताएं भेने आपके दिन गाय प्रति का फल प्राप्ट होता है तो आई रश्मी के दिन नीचे संतान महीं लाएं उस दिन गाय को चारा अवश्य लाएं जो भोजन मनाई है उसमें से भी ऩो थूड़ा भोजन का हिस्सा का ख सब्रक लाएं ऐसा करने से उन्हें संतान की फल की प्रापति होगी नमबर ती से घर में सुक्सम्रद्धी बढ़ती है और आपके संतान के जीवन में कभी भी कष्ट नहीं आता और सुक्सम्रद्धी बनी रहती है नमबर पांच पर है कि उस दिन सफेद पूल आप अश्टमी महिया को अश्टमी जो माता हैं उनको आप सफेद पूल अवश्य चड़ाएं ऐसा करने से आपके संतान के जीवन में खुशियां भर जाएंगी और सुक्सम्रद्धा बनी रहेगी तो यह थे कुछ उपाय और कुछ नियम जो कि आपको करने हैं नहीं करने हैं तो आप इस सब करेए और मेरी वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए